हेलो फ्रेंट्स कैसे ही आप सब आज मैं देखिए आपके साथ इस ब्यूटिफूल जाकिट डिजाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ आप इसे कार्डिगन में जाकिट में दोनों में डाल सकते हैं लेडिज, जैंस, बच्चों के किसी भी परजेक्ट में, कैब वगरा में, स्टॉल में, हर एक चीज में डाल सकते हैं बहुत इजी, सुन्दर और देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये जाकिट हमारी सीधी तरफ से ऐसे और उल्टी तरफ से ऐसे बन के आई है इस बोर्डर की वीडियो मैंने आपके साथ पहले शेयर की हुई है वाइट कलर में मैंने बोर्डर डाला था, दो-तिन दीन हो गए इस बोर्डर की वीडियो शेयर कर दी थी मैंने आज मैं इस डिजैंड की वीडियो आपके साथ शेयर करने हो और ये जाकिट इतनी प्यारी लग रही है ना बहुत सुंतर बन कर आई है बहुत इजी है इसे बनाना बहुत यादा आसान देखें सीधी तरफ से ऐसे इसमें मैंने पोकिट वगरा भी लगाई है बहुत प्यारी बनी है देखिया आगे से दिखाऊं यह दिखें पूरी कि काते हैं इस डिजैन के बारे में इस डिजैन को दो देखी हमने सेट करने के लिए टैन्न न् के मल्टीबस से फंदे लेने है तीन फंदे एक्स रएने पै превक loroम को और इस design की first row सीधी तरफ से सीधी तरफ से first row पूरी सीधी ये पूरी slice सीधी आपने border बनाना है border बनाने के बाद एक row पूरी सीधी सीधी बना लेनी है और फिर से कहा रही हो अगर आप यही वाला बोर्डर बनाना चाहते हैं तो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है दो-तिन दीन होए वाइट कलर में मैंने यह बोर्डर बना कर आपको बताया था तो आप उसे देख सकते हैं नई वीडियो मिलेगी कमेंटर पर बोल देना मैं दे दूंगी ठीक है तो यह फर्स्ट रो पूरी हम सीधी बना लेंगे और उल्टी तरफ से इस पैटरन में पूरी रो पूरी जैक्ट में आपने उल्टी उल्टी ही बनानी है उल्टी तरफ से कोई डिजाइन नहीं आता है तभी बोरी थी कि बहुत इजी पैटरन है क्योंकि जो डिजाइन सीधी तरफ से सिरफ डलते है न उल्टी तरफ से नहीं डालने होते हैं मुझे बहुत असान लगते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं वह वाले डिजाइन पूरी रो पूल्टी अब सीधी तरफ से हमारी थर्ड रो तो फर्स्ट फंदे को आप उतारना चाहूं उतार सकते हो, बनाना चाहूं बना सकते हो, यह आपकी मर्जी यह हमारा एट स्टिंज का फंदाए। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे, यहाँ पर इन दो फंदों को दो काईक कर देंगे, ऐसे, उल्टा बनाते हुए न, दो काईक कर देना है, दो काईक किया, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे बना लेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बनाई, यहाँ पर हमने एक फंदा कम किया है न, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम सीधा बना लेंगे, यहाँ पर हमने जाली डाल दी, यह एक फंदा कम किया था, यहाँ पर हमारी जाली डाल गई, अब यह एक धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन फंदे सीध इस फंदे के देखें, दोनों तरफ हमने जाली डाल ली, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये तीन फंदे हमारे सीधे हो गए, अब यहां पर तीन का एक कर देंगे, तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे हम सीधे बना लेंगे, एक, दो और तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को सीधा बना देंगे फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे यह एक दो तीन फंदे सीधे फिर से इस फंदे के दोनों तरफ हमने जारी डाली यह तीन फंदे सीधे हो गए अब धागा अपनी तरफ करत तीन फंदे सीधे, इसी पैटरोन को आपने पूरी रो में दोहराते जाना है, फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे, यह एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ यह एक, दो, तीन फंदे सीधे, फिर से तीन का एक तीन फंदे सीधे, फिर से एक फंदे के दोनों तरफ जाली डालेंगे पूरी रो में आपने यही करते जाना है last में देखिए इस फंदे के दोनों तरफ जाली डाली ये 3 फंदे सीधे फिर दागा अपनी तरफ करते हुए इन 2 फंदो को दोका कर देंगे उलटा बनाते हुए ये दास्ट का फंदा हमारा सीधा ऐसे अब उल्टी तरफ से यह fourth row हमारी पूरी उल्टी आएगी उल्टी तरफ से कोई पैर्टन नहीं डलेगा मैंने पहली ही बताया है आपको तो यह पूरी row हम ऐसे ही उल्टी-ल्टी बनाती जाएंगे ठीक है रो फाइव सीधी तरफ से पहले फंदे को सीधा बना लेंगे फिर धागा करेंगे अब इन दो फंदों को दोगे कर देंगे ऐसे फिर धागा करेंगे दो हम सीधे मैं लेंगे एक दो दो परदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेंगे, अब ये तीन फन्दे सीधे, एक दो और ये तीन, ठीक है? जाली से बड़े हुए फन्दे हम ने, ये बीच में सीधे बनाते आना है, और इन दोनों के, दोनों तरफ हमने जाली डालने है, एक जाली ये दाल अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, एक जाली और डलगी, ठीक है यहाँ पर, दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे, तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, यह एक ये दो फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक दो तीन तीन फंदे सीधे एक जाली डाले यहाँ पर फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे एक दो फंदे सीधे बना लेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर फिर से हमने तीन काई करना ह आपर देखिए एक नोट सी बन जाती है गांट सी आ जाती है हमारी ठीक है अब यहाँ पर तीन का एक कर दिया फिर धागा दूसरी तरफ दो फंदे ये सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर जाली डालेंगे ये एक दो तीन फंदे सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे अब ये एक दो फंदे सीधे बना देंगे दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर दो काई कर देंगे ऐसे उल्टा बनाते हुए लास्ट का फंदा हम सीधा बना लेंगे और उल्टी तरफ से 6th row पूरी उल्टी 7th row सीधी तरफ से 1st फंदे को तो पहले हम सीधा ही बना लेंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर 2 काई कर देंगे ऐसे 2 काई करने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे 1 फंदा हम सीधा बना लेंगे फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, अब यहाँ पर बीच में हमारे पांच फंदे सीधा गए, एक, दो, तीन, चार, पांच, धागा अपनी तरफ करकर देखें, फंदा बनाते हैं, तो यहाँ पर जाली डल जाती है, जिससे एक फंदा हमारे यह बढ़ गया, अब धागा फ करने के बाद धागा दूसरी तरफ यह एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे, अब फिर से यह पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और यह पांच, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंग फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे हो गए और यहाँ पर हमारी जाली डल गए फिर से धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर जाली डालेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ कर लेंगे लास्ट के ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा ऐसे और उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बना लेंगे अब सीधी तरफ से इस पैटरन की ये हमारी लास्ट प्रो है तो एक फंदा हमारा ये सीधा बनेगा धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर हमने दो काई कर देना है दो काई किया अब धागा अपनी तरफ रखते हुए ये जाली वाले फंदों को सीधा बना देंगे यहां पर हमने जाली भी डालनी है तो उल्टे की तरफ से ऐसे घुमा लेंगे ऐसे घुमाने के बाद यहां पर तीन का एक कर देंगे दो और यह तीन तीन का एक किया उसके बाद धागा अपनी तरफ रखेंगे यहाँ पर जाले डालेंगे और यह 7 फंदे हम सीधे बना लेंगे 2, 3, 4, 5, 6 और यह 7 फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे उल्टे की तरफ से घूमाएंगे यहाँ पर 3 काई कर देंगे फिर धागा अपनी तरफ रखते हुए यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ फंदे सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाएंगे और ये दो फंदों का एक कर देंगे उल्टा बनाते हुए लास्ट का फंदा सीधा अब उल्टी तरफ से टैंथ रो हमारी पूरी उल्टी आएगी और यहीं परिगे पैटरन बन कर हमारा देखे कम्प्लीट हो गया है इसके बाद हमने क्या करना है इसे फर्स्ट रो से रेपीट मतलब कि पूरी रो सीधी फिर उल्टी फिर यहां से हमारा यह डिजाइन डलना स्टार्ट हो जाएगा आपने इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट कर देना है आगे आगे बनाते जाओगे तो ऐसा देखे बीटिफुल डिजाइन बन कर आपका रेडी हो जाएगा डिजाइन हमारा बहुत प्यारा है तो जुरूर लाइक कीजिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन सब्सक्राइब आपको पता है कमेंट आपको पता है और शेयर भी करना है ठीक है फिर मिलते हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ बाइब बाइ